Hello dear students, welcome in puzzle class. सबसे पहले स्वागत है आप सभी का GATE ACADEMY पे। मैं आप लोगों का रीजनिंग फैकल्टी स्वागत करता हूं आप सभी का GATE ACADEMY पर। और आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आज हम लोग डिस्कस करेंगे पजल के वो क्वेश्चन जो कि Sitting Arrangement बेस्ड होते हैं। जी हाँ, जबरदस्त क्वेश्चंस होंगे एंड प्लीज इसको समझने की कोशिश कीजिएगा क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व करने हैं। बट उससे पहले आप लोग जानते हैं कि 7900 वैकेंसीज को टारगेट करते हुए RRB JE के आपकी जो वैकेंसी थी उसको लेकर हम लोग लेकर आ रहे हैं एक आपका नया बैच जो कि ट्रिपल सेवन में आप लोगों के लिए है। तो CBT 1, CBT 2 के लिए आप लोग एनरोल कर सकते हैं जल्दी से। और अगर आपका टारगेट CBT 1 है तो फोर डबल नाइन में आपको कंप्लीट कोर्स मिल रहा है। आज का जो पहला क्वेश्चन है Sitting Arrangement का, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन कंप्लीटली मैं आपको सिखाऊंगा। देन उसके बाद हम लोग डिस्कशन करेंगे कि क्वेश्चंस को आसान कैसे बनाया जा सकता है। तो पहले आप यहाँ पर देखिएगा, आपको क्लियरली यहाँ पर दिख रहा होगा eight person, eight people are sitting at the circular table facing towards the centre, यानी 8 लोग हैं जो आपके फेस करके बैठे हैं सेंटर की तरफ। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, 8 कैंडिडेट्स को फिक्स कर लेना है। अच्छा, 8 कैंडिडेट्स कौन कौन से हैं और वो जो 8 कैंडिडेट्स हैं वो कहां से कहां तक है। 8 people are sitting around a circular table facing the centre and they like different mobile, Realme, Nokia, STC, iPhone, ठीक है, माइक्रोफोन, फिर दिखा है Micromax, Sony, OnePlus, Samsung, but not in the same order. You likes iPhone. देखिए अब कौन कौन कैंडिडेट्स हैं उनके नाम स्टार्टिंग में दिए ही नहीं, बट ये बोला है कि you likes iPhone and sitting second to the left of the one left of Micromax. अब हम क्या करेंगे, हमें सबसे पहले जो कंडीशन दी है हम उसको लिखेंगे। प्लीज इसको ध्यान से देखिएगा। यू के लिए बोला है, यू क्या कर रहा है, यू लाइक आईफोन, और आपको बोला है यहां पर देखिएगा, आ, ये था you likes iPhone and sitting second to the left of Micromax, यानी यू जो है वो सेकंड लेफ्ट है किसके, माइक्रोमैक्स के। फिर आपको देना है V is sitting opposite the Realme and second to the right of OnePlus. अब आपको दिया है यहाँ पर वी इज, देखिए V is sitting opposite to Realme, यानी वी जो अपोजिट है वो किसके, रियलमी के, और साथ में क्या दिया है and second to the right of OnePlus, यानी वी जो है वो वन प्लस के कहां पर है, सेकंड राइट पर है।
ये हमें डेटा जो दिया था उसके हिसाब से हमने यहाँ पर Sitting Arrangement इतना बैठा लिया। यहाँ पर कह रहे हैं three person sits between the one plus and H T C which is like by Q, यानी एच टी सी लाइक कौन कर रहा है, क्यू। एंड यहाँ पर दिया है three person sit between one plus and S T C. तो अब आप देखिए, आप एक काम कर सकते थे, आप ये कर सकते थे, अगर आप देखिए आप वन प्लस यहाँ पर रख लीजिए, वन प्लस, वन प्लस और H T C, S T C वाला कैंडिडेट यहाँ पर हो जाएगा। ऐसा क्यों कर रहे हैं हम लोग, क्योंकि यहाँ बोल रहे हैं three person sit between the one plus and S T C which is liked by Q. S T C कौन लाइक कर रहा है, क्यू लाइक कर रहा है, और उनके बीच में तीन लोग हैं। तो यहाँ से भी देखिए तीन है, यहाँ से भी तीन, क्योंकि चौथा व्यक्ति हमेशा अपोजिट होता है, क्योंकि तीन लोग बीच में होंगे तो दोनों के बीच एक दूसरे से जो पोजीशन हो जाएगी वो फोर्थ हो जाएगी। फिर कह रहा है two people are sitting between Micromax and Realme, यानी आपसे कह रहा है माइक्रोमैक्स और रियलमी के बीच में दो लोग बैठे हैं। तो आप एक काम कर लो, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप ये भी कर सकते थे, जो डेटा हमने यहाँ लिया है ना उसको भी यहीं उतार लो और जहाँ से मैक्सिमम पोजीशंस मिलेंगी उनको फिक्स कर दें। वन प्लस अपोजिट है किसके, क्यू के। क्यू वो है जिसका एस टी सी मोबाइल है, जो एस टी सी मोबाइल लाइक कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, वन प्लस यहाँ से हटा देते हैं और क्यू एस टी सी भी यहाँ से हटा देते हैं, क्योंकि डेटा फिक्स नहीं हो रहा है। टी लाइक्स नोकिया, यानी क्लियर दिया है टी को क्या पसंद है, नोकिया पसंद है। T likes Nokia, who is neighbour of V, यानी टी लाइक्स नोकिया, नोकिया और who is neighbour of V, यानी जो टी है वो वी का पड़ोसी है। क्लियर है, क्योंकि who T likes Nokia, who is the neighbour of V, यानी टी जो हो गया वो पड़ोसी हो गया किसका, वी का। Two person sit between Nokia and P, who is an immediate neighbour of S. Two person sit between Nokia and P. तो my dear हम यहाँ पर कर लेते हैं जो नोकिया पसंद कर रहा है और पी के बीच में दो लोग हैं। अब दिया है two person is sit between Nokia and P. P के बारे में अब कंडीशन दी है क्या, who is an immediate neighbour of S, यानी पी जो पड़ोसी है वो किसका है, एस का, यानी एस का पड़ोसी पी हो सकता है, चाहे लेफ्ट में बैठे चाहे राइट में बैठे, हमें नहीं पता कहाँ बैठेगा। W does not like Realme, यानी डब्ल्यू को रियलमी पसंद नहीं है। W does not like Realme. हमें कंडीशंस दी है, हम कंडीशंस को जब तक अच्छे से नहीं समझेंगे क्वेश्चन तो नहीं सॉल्व कर पाएँगे। फिर आपसे कह रहा है one who is facing the Micromax is Samsung, तो यानी आपसे कह रहा है one who is facing the Micromax opposite हो गया सैमसंग के।
इतना डेटा हमारा क्लियर हो रहा है। अब आप एक काम करिए, जहाँ से डेटा फिक्स होता है वहाँ से हम शुरुआत करते हैं। मैंने माइक्रोमैक्स यहाँ पर सबसे ज्यादा पाया, माइक्रोमैक्स के सेकंड लेफ्ट यू है, यू को आईफोन पसंद है, माइक्रोमैक्स अपोजिट है सैमसंग के। और एक चीज और दी थी, माइक्रोमैक्स एंड रियलमी के बीच दो लोग हैं, रियलमी अपोजिट है वी के। तो आप देखिए कंडीशन लिंक हो रही है, जब तक कंडीशन लिंक नहीं होगी पजल का क्वेश्चन तो नहीं सॉल्व होगा। तो हम क्या करते हैं, हम अपना जो डेटा अरेंज करेंगे वो रेड पेन से अरेंज करेंगे। किससे? रेड पेन से। हमने इतना डेटा साइड में उतारा था और जो होता जाएगा उसको टिक भी करते चलेंगे। हम कहते हैं ये माइक्रोमैक्स है, माइक्रोमैक्स, और माइक्रोमैक्स के सेकंड लेफ्ट यू है, वन टू, तो आपका यू यहाँ पर आ गया। यू को आईफोन पसंद है तो आईफोन हम फिक्स करते हैं, यू को आईफोन पसंद है और माइक्रोमैक्स किसका है अभी हम इस पे बात नहीं करते। ये डेटा क्लियर, यू को आईफोन पसंद है, ये डेटा क्लियर। माइक्रोमैक्स के अपोजिट सैमसंग है तो माइक्रोमैक्स अपोजिट सैमसंग। कभी भी जरूरी नहीं कि पहले कोई पहले ऑप्शन से ही सॉल्व होगा क्वेश्चन, क्वेश्चन कभी-कभी लास्ट स्टेटमेंट से भी सॉल्व होता है, याद रखिएगा। तो डेटा अरेंज करना उतना ही जरूरी है। एक मिनट यार, ओके चलिए यहाँ पर हमारा सैमसंग हो गया। अभी नेक्स्ट आपको क्या दिया, ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया। W does not like Realme, W does not like Realme, तो W does not like के लिए ऐसे लगा देते हैं, रियलमी उसको पसंद नहीं था। ये पॉइंट अभी आपका रुका है। वी रियलमी के अपोजिट था। अच्छा, वन प्लस के सेकंड राइट वी है, अभी ना मुझे वन प्लस पता है ना सेकंड राइट वी पता है। नोकिया और पी के बीच में दो लोग हैं, अभी ना नोकिया पता ना पी का पता। टी को नोकिया पसंद है, ठीक है। वन प्लस अपोजिट है क्यू के, और क्यू वो है जो एच टी सी। अच्छा, माइक्रोमैक्स और रियलमी के बीच में कितने लोग हैं? दो लोग हैं। अच्छा, एक चीज और देखिएगा, जब आपको क्लियर है कि माइक्रोमैक्स एंड रियलमी के बीच में दो लोग हैं तो माइक्रोमैक्स एंड रियलमी वाला पॉइंट देखो, और एक चीज देखो, रियलमी के अपोजिट भी है। माइक्रोमैक्स एंड रियलमी, माइक्रोमैक्स अगर यहाँ है वन टू, रियलमी यहाँ हो जाएगा, या माइक्रोमैक्स यहाँ है तो वन टू, रियलमी यहाँ हो जाएगा, और रियलमी के अपोजिट वी होगा। हमें इतना डेटा क्लियर दिया है, ओके। देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक चीज आपको समझनी पड़ेगी। अब हम ब्लू मार्कर ले रहे हैं जहाँ हम पॉसिबिलिटी बेसिस पे करेंगे। माइक्रोमैक्स और रियलमी के बीच में दो लोग हैं, तो माइक्रोमैक्स यहाँ है तो वन टू, एक तो रियलमी यहाँ आ सकता है, रियलमी यहाँ आ सकता है। अच्छा, रियलमी जहाँ भी आएगा, रियलमी के अपोजिट कौन होगा? वी, और वी, वी पड़ोसी है किसका? टी का। अच्छा, रियलमी यहाँ रखूँगा तो वी यहाँ रखेंगे, और वी पड़ोसी है टी का, और टी लाइक नोकिया, तो टी या तो यहाँ या यहाँ, बट नोकिया तो कोई भी नहीं है दोनों में से, तो यानी आर यहाँ नहीं आ सकता, यानी रियलमी यहाँ नहीं आ सकता। तो that means Realme हम लोग कहाँ पुट करेंगे डियर? रियलमी की हमारी फिक्स पोजीशन मिल रही है कि आपको रियलमी यही लेना पड़ेगा।
क्यों? क्योंकि लिखा है ना माइक्रोमैक्स एंड रियलमी के बीच में दो लोग हैं, तो ये डेटा क्लियर। अच्छा, रियलमी के अपोजिट कौन है? वी, ये डेटा क्लियर। रियलमी के अपोजिट हो जाएगा वी। अच्छा, वी का जो पड़ोसी है वो टी नोकिया है, तो टी इधर नहीं आ सकता, टी यहाँ आ गया और टी कौन हो गया? नोकिया हो गया। तो देखिए इतना डेटा आपका फिक्स हो गया, टी नोकिया हो गया, माइक्रोमैक्स एंड इसके बीच में दो लोग हो गए। वन प्लस के सेकंड राइट वी है, तो देखिए वन प्लस के सेकंड राइट वी होगा, तो वन प्लस कहाँ होगा? तो वन प्लस सेकंड लेफ्ट हो जाएगा किसके? वी के। तो वी का वन टू यहां पर आ गया वन प्लस सेकंड लेफ्ट, और वन प्लस के अपोजिट कौन है? Q S T C. One plus के अपोजिट होगा ये, यहां पर आ जाएगा Q, that is H T C. तो देखिए अगर एक डेटा आपको मिल जाए तो आपके डेटा लिंक होता चला जाता है। देखिए फोन सबके मिल गए मुझे लग रहा है, Realme, iPhone, one plus, Micromax, Samsung, S T C, Nokia. बच्चा कौन? सोनी। सोनी वाला फोन बचा, तो सोनी हमारा यहां आ जाएगा, वी को सोनी पसंद है। क्लियर? इतना डेटा आपका फिक्स हो गया। अब आप देखो जो डेटा फिक्स हुआ उसमें ये डेटा फिक्स, डब्ल्यू को रियलमी पसंद नहीं है, तो एक डेटा हमारा ये बचा है, डब्ल्यू को रियलमी पसंद नहीं है। You iPhone, Micromax के सेकंड लेफ्ट, we opposite Realme के, we opposite Realme के, रियलमी कहाँ है? रियलमी के अपोजिट we हो गया, ये क्लियर। वन प्लस के सेकंड राइट we है, तो वन प्लस के सेकंड राइट we है। नोकिया और पी के बीच में दो लोग हैं। अब नोकिया हमारा कहाँ था? नोकिया हमारा यहां था, इसको भी ब्रैकेट में कर ले, तो Nokia and P, one two, P यहां हो सकता है, वन टू पी यहां हो सकता है। अच्छा, पी के लिए कुछ डेटा दिया था, पी पड़ोसी है एस का, हमें यह भी दिया है। तो नोकिया और पी के बीच में दो लोग हैं और पी पड़ोसी है किसका? एस का। तो सबसे पहले जो डेटा हमें फिक्स हो रहा है हम उसको लिख लेते हैं, टी क्यू वी यू, इतने लोग क्लियर हो गए। और पी और एस पड़ोसी होंगे और पी और नोकिया के बीच दो लोग होंगे। तो अगर आप देखिए नोकिया यहां पर है वन टू, पी यहां आएगा तो एस यहां आ जाएगा, नोकिया यहां पर है वन टू, पी यहां आएगा तो एस यहां आ जाएगा। अच्छा, क्या हमें कुछ और डेटा भी दिया है कि किसी को लेकर के किसी को कौन सा फोन पसंद नहीं है, कुछ इस तरह से एक बार हमें देखना पड़ेगा, कहीं कोई डेटा मिस हो रहा है definitely. Q opposite S T C, Nokia और पी के बीच में दो लोग हैं, टीवी का पड़ोसी है, पी और एस आपस में एक दूसरे के पड़ोसी है। चलो एक बार दोबारा से देख लेते हैं कंडीशन। You likes iPhone, तो you likes iPhone and sit second to the left of Micromax, clear है। V is sitting opposite to the Realme, V is sitting opposite to the Realme and second to the right of OnePlus, second to the right of OnePlus, clear है। Uh, Realme is second to the right of OnePlus, Realme एक minute, and second to the right of OnePlus. V is sitting opposite to Realme and second to the right of OnePlus. ठीक है, 3 person sit between OnePlus and STC, OnePlus and STC, which is liked by Q. STC liked by Q. Two people sit between Micromax and Realme. Micromax and Realme के बीच में दो लोग बैठे हैं। T likes Nokia, T likes Nokia. Who is, is the neighbor of V? T जो पड़ोसी है वो V का है। Two persons sit between Nokia and P, who is an immediate neighbor of S. T और S के बीच, T और P के बीच में दो लोग बैठेंगे और जो P है वो S का नेबर है। W does not like Realme. W को Realme पसंद नहीं है। एक डेटा जो हमारा बचा हुआ था, W आपका सैमसंग, माइक्रोमैक्स पसंद कर सकता है और वन प्लस पसंद कर सकता है। W does not like Realme. One who is facing Micromax is Samsung. One who is facing Micromax is Samsung. तो हमारा इतना डेटा क्लियर हो गया। देखिए स्टूडेंट, जब इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपको यहाँ पर कैंडिडेट्स के नेम तो दिए नहीं थे, तो अब केवल ये बताया कि W को क्या नहीं पसंद है। W को रियलमी पसंद नहीं है तो W आपका यहाँ पर नहीं आ सकता, इतना क्लियर है। बाकी W यहाँ, यहाँ और यहाँ कहीं भी आ सकता है। नेक्स्ट आपको दिया है कि आप देखिए, अ, नोकिया एंड पी के बीच में दो लोग हैं, तो नोकिया एंड पी दो पॉसिबल केस बन सकते हैं। कौन कौन से सुन लीजिएगा। अगर आपने देखा नोकिया को टी द्वारा पसंद किया गया है तो वन टू, अ, नोकिया और पी के बीच में दो लोग हैं, इधर भी हो सकता है, वन टू पी इधर भी हो सकता है। अगर पी इधर गया तो एस यहाँ आ जाएगा और पी अगर इधर गया तो एस यहाँ आ जाएगा, बस इतना है जो कि हमारा कंफर्म नहीं हो रहा। और अगर पी इधर गया एस इधर गया तो डब्ल्यू यहाँ कहीं भी आ सकता है, और पी और एस इधर गया तो डब्ल्यू फिर उस केस में यहाँ आ जाएगा। तो क्लियर नहीं हो रहा है, <coughs> यानी इफ वाला केस बनेगा। तो which of the following like Sony, तो सोनी किसको पसंद है? तो आप देखिए सोनी की बात करेंगे तो सोनी वी को पसंद है, यानी हमारे क्वेश्चन का आंसर मिल रहा है। सेकंड क्या है, who is sitting exactly opposite to the one who likes iPhone. iPhone जिसको पसंद है उसके अपोजिट कौन है? टी यानी नोकिया। तो आप देखिए टी नोकिया, तो दोनों ही ऑप्शन है हमारे, तो बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, क्योंकि टी और नोकिया एक ही बंदा है। क्लियर है? तो यानी ये क्वेश्चन इफ वाले केस में मिलेगा। अगर इसके बाद क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जाएंगे तो वो इफ करके पूछे जाएंगे, यानी जब डेटा आपसे कह देगा if P is P likes OnePlus then who likes Samsung, ये ऐसे पूछेगा। अगर पी वन प्लस लाइक करेगा तो एस यहां आएगा, तो सैमसंग कौन पसंद करेगा? डब्ल्यू, क्योंकि डब्ल्यू वहां नहीं आ सकता था रियलमी की जगह। बस ये कुछ कंडीशंस होती हैं जिससे हमारा पूरा क्वेश्चन सॉल्व होता है। चलिए एक काम करते हैं, अभी हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इसको भी समझते हैं। तो डियर इसमें देखिएगा एट फ्रेंड्स अली, बीमा, Izil, Kavya, Manoj, Jay, Kamal and Lalita are sitting around a circular table facing the center. All of them have a different profession like teacher, engineer, doctor, advocate, journalist, judge, HR manager, but not necessarily in the same order. And J is third to the right of Kavya. अब हमें क्या करना है, जो पोजीशंस फिक्स होंगी हम उनको फिक्स करेंगे और फिक्स नहीं होती है तो हम उनको लिखेंगे। जैसे मान लीजिए सिटिंग अरेंजमेंट है, आठ लोग बैठे हुए हैं तो आठ लोगों की पोजीशंस पहले फिक्स करते हैं। अब यहाँ पर हमसे क्या कह रहे हैं, J is third to the right of Kavya. Kavya who was not HR and manager. तो अब देखिए J sits, J is third to the right of Kavya. अब जय जो है वो काव्या के राइट में है, कहां पर थर्ड, तो हम कहते हैं काव्या के थर्ड राइट में जय है। और देखिए काव्या वो है जो ना तो एचआर है ना ही मैनेजर है, यानी इसके अलावा कुछ भी होगी, एचआर और मैनेजर नहीं है। The one who was जज is an immediate neighbour of Kamal and Izil, यानी जो जज है वो कमल और इजिल का पड़ोसी है, that means इनके बीच में है। कमल और इजिल के बीच में कौन है आपका जज। ये हमारा क्लियर है, ये प्रोफेशन है। अब यहां पर कह रहे हैं the one who was HR is second to the left of Jay who was advocate, यानी जो एडवोकेट है। तो आप एक काम करो, जय की पोजीशन फिक्स कर लो। जय अगर यहां है और जय कौन है, एडवोकेट है। और देखिए यहां पर लिखा है the one who was HR second to the left of Jay, one two, HR यहां पर है second to the left of Jay, advocate है जय, और जो जय है काव्या के थर्ड राइट है, तो काव्या कहां हो जाएगी, काव्या यहां पर हो जाएगी। काव्या का first right, second right, third right Jay हो गया। काव्या ना तो एचआर है ना मैनेजर, इतना हमें क्लियर हो गया और ये वाला पॉइंट लिखा हुआ है। फिर क्या, Lalita is not an immediate neighbour of Izil and Jay, यानी जो ललिता है is not an immediate neighbour of Izil और जय, ये हमने इस तरह से लिख लिया। But is third to the right of Bhima, यानी ललिता की बात हो रही है, Lalita is third to the right of Bhima, तो बीमा के थर्ड राइट ललिता है, ये हमें क्लियर हो गया। फिर यहाँ पर कह रहे हैं the person who were जज and doctor sit opposite to each other. तो जज and doctor opposite to each other, तो आप तुरंत यहाँ पर लीजिए जज and doctor opposite to each other. इस पॉइंट को आप सर्कल इस तरह से कर लीजिएगा, क्योंकि आप देखिए जज एंड डॉक्टर कहाँ आ सकते हैं, यहाँ तो आ नहीं सकते, यहाँ भी नहीं आ सकते, दो पोजीशन तो चली गई, दो पोजीशन बची, जज एंड डॉक्टर, जज एंड डॉक्टर। तो अभी हम इसको इसी तरह से रखते हैं, क्लियर है। Lalita was an engineer, Lalita was an engineer, Lalita कौन है, इंजीनियर है। तो आप ललिता यहाँ रखिए, ललिता आपकी इंजीनियर है, हमने ये लिख लिया, ललिता वाज एन इंजीनियर। फिर लिखा है the person who was HR sits third to the left of the doctor. जो एचआर है वो third to the left of the doctor है, तो एचआर यहाँ पर है third to the left of the doctor, तो डॉक्टर के थर्ड लेफ्ट, वन टू थ्री। और देखिए डॉक्टर के अपोजिट कौन था, जज। डॉक्टर अगर यहाँ है तो ये काव्या कौन हो गई, जज। और आप देखिए जज को लेकर कुछ कहा था, जज कमल और इज़िल के बीच में है, तो हमें क्लियर है कि कमल और इजिल यहीं आ सकते हैं। तो आप तुरंत क्या करिए, अपना पेन बदलिए, आप यहां लिखिए कमल, अगर कमल यहां है तो इजिल यहां पर आ जाएंगे, ठीक है। एक सेकेंड बच्चा, इजिल। और एक चीज और है कि अगर इजिल यहां हुए तो कमल आपके यहां हो जाएंगे। हमने यहां पर शॉर्ट में इसको लिख लिया। तो देखिए कमल इजिल वाला हो गया, और ये क्या दिया, इजिल का पड़ोसी ललिता नहीं है, चलो क्लियर है। ललिता इज एन इंजीनियर। अच्छा, इनका तो प्रोफेशन क्लियर हो गया, इनका प्रोफेशन क्लियर, इनका क्लियर, इनका डॉक्टर क्लियर, डॉक्टर का प्रोफेशन क्लियर। बीमा के थर्ड राइट ललिता है, ये भी क्लियर है। ललिता एन इंजीनियर, ये भी क्लियर है। तो ललिता यहाँ नहीं हो सकती, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, तो ललिता के लिए पोजीशन एक। अच्छा, ये इजिल कमल चलेगा एक दो तीन, ललिता के लिए तीन पोजीशन है, लेकिन ललिता बीमा के थर्ड राइट है, तो ललिता यहाँ भी नहीं हो सकती, क्योंकि यहाँ देखिए कौन है, इजिल वन टू थ्री। ललिता यहाँ भी नहीं हो सकती क्योंकि देखिए यहाँ पर वन टू थ्री, क्योंकि ललिता जो है आप सबसे पहले देखिए बीमा के थर्ड राइट है, तो ललिता कहाँ कहाँ हो सकती है उस पर अभी हम बात कर लेते हैं। पहले हम देख लेते हैं क्या कोई और पॉइंट है हमारा जिससे हम क्लियर कर सकते हैं। जय काव्या के थर्ड राइट है। अब मेन जो पॉइंट बचता है वो ललिता वाला ही बचता है। देखिए ललिता कहाँ कहाँ नहीं हो सकती। देखिए यहाँ काव्या हो गई, यहाँ कमल और इजिल में से कोई एक लोग हो जाएँगे, यहाँ पर जय हो गए, बच्चे चार पॉइंट ललिता के लिए। ललिता यहाँ हो नहीं सकती क्योंकि ललिता बीमा के थर्ड राइट है, यहाँ इजिल है तो वन टू थ्री, या कमल है तो ये ललिता की जगह नहीं हो सकती। ललिता की जगह ये हो सकती है क्या? नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि कमल इजिल यहाँ है तो वन टू थ्री, जबकि बीमा के थर्ड राइट है। अब ललिता की पोजीशन ये भी नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि जय यहाँ पर है, वन टू थ्री, ललिता जय के थर्ड राइट हो जाएगी, जबकि यहाँ लिखा है बीमा के थर्ड राइट, तो यहाँ आपकी ललिता आ गई। And Lalita is an engineer, तो देखिए इंजीनियर हो गई, हमने ब्रैकेट में लिखा, और बीमा के थर्ड राइट है तो बीमा जी यहाँ पर आ गए। तो आप देखो पोजीशंस कितनों लोगों की क्लियर हो गई, बीमा क्लियर, ललिता क्लियर। तो एक दो तीन चार पांच छह, छह लोगों की पोजीशंस हमने क्लियर कर ली। तो ललिता एंड इंजीनियर, जज एंड डॉक्टर अपोजिट, बीमा के थर्ड राइट ललिता, ये क्लियर। काव्या के थर्ड राइट जय, काव्या के थर्ड राइट जय हो गया। काव्या ना तो एचआर है ना मैनेजर, ये पॉइंट अभी हम लिख लेते हैं। काव्या ना तो एचआर है ना मैनेजर, तो जज हो गई, ये भी क्लियर हो गया। जज जो है वो आपका कमल और इजिल के बीच में है, तो देखिए जज हमारा कहाँ है, जज यहाँ है, कमल और इजिल के बीच में नहीं पता कहाँ है। अच्छा देखिए जो इजिल या जय है वो ललिता के पड़ोसी नहीं है, तो देखिए ललिता यहाँ पर है, तो दोनों में से कोई भी जय यहाँ आ चुके हैं, इजिल यहाँ या यहाँ होंगे, तो ये वाला पॉइंट भी आपका क्या हो गया, क्लियर हो गया। यानी अभी तक डेटा जितना था सब क्लियर। बढ़ते हैं आगे। The one who was teacher and the one who was manager are immediate neighbour. Teacher और मैनेजर पड़ोसी हैं। तो my dear आप मुझे ये बताओ कि टीचर और मैनेजर अगर पड़ोसी होंगे तो वो कहाँ होंगे? टीचर और मैनेजर पड़ोसी हैं, तो देखिए जज, एचआर, एक जगह खाली बची, एडवोकेट, डॉक्टर, इंजीनियर, ये दो पोजीशंस खाली हैं। टीचर और किसकी बात की थी, टीचर एंड डॉक्टर क्या है आपके पड़ोसी हैं, ठीक है। और जज, जज के अपोजिट कौन है, डॉक्टर है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, कुछ गलत हो गया। The one who was teacher and the one who was manager is an immediate. Teacher और मैनेजर, डॉक्टर नहीं है, टीचर और मैनेजर। तो इनमें से एक चीज तो क्लियर है कि एक तो टीचर होगा और एक मैनेजर होगा, या फिर ये टीचर होगा और ये मैनेजर होगा।
अभी हमें नहीं क्लियर कौन टीचर कौन मैनेजर। प्रोफेशन लगभग सबके क्लियर हो गए, जज, मैनेजर, टीचर, इंजीनियर, डॉक्टर, एडवोकेट। अब ये बचा तो ये कौन हो जाएगा? तो अगर हम इसकी बात करें तो प्रोफेशन हमारे थे, टीचर हो गया, ठीक है, इंजीनियर हो गया, हो गया, डॉक्टर हो गया, एडवोकेट शायद नहीं, एडवोकेट भी हो गया, जर्नलिस्ट नहीं हुआ, तो बीमा कौन है? जर्नलिस्ट, ये भी हमारा क्लियर हो गया। क्वेश्चन आगे पढ़ते हैं, कह रहे Akhil was not a teacher, तो Akhil was not a teacher, तो अखिल टीचर नहीं है, हमें इतना दे दिया, और ललिता जय और इनके पड़ोसी नहीं है, ठीक है, अखिल टीचर नहीं है, तो my dear अखिल यहाँ, अगर ये टीचर हुआ तो अखिल यहाँ नहीं आ सकता, फिर अखिल यहाँ आएगा, और एक दो तीन चार पांच छह, और ये भी हो सकता है कि टीचर अगर यहाँ हुआ तो अखिल यहाँ भी आ सकता है, यहाँ भी आ सकता है, बट एक चीज क्लियर है कि अखिल जो है वो आपका क्या नहीं है, टीचर नहीं है, तो एक बार लिख लो इसको। फिर Akhil was not an teacher. अच्छा, Manoj is second to the right of Akhil, Manoj किसके राइट है? अखिल के सेकंड राइट है। तो my dear अब यही दो पोजीशंस खाली हैं, तो Manoj is second to the right of Akhil, तो अखिल की पोजीशन क्लियर हो गई, अखिल टीचर है ही नहीं, अखिल डॉक्टर है। फिर लिखा है who is an immediate neighbour of Jay and Lalita. देखिए अखिल के लिए क्लियर हो गया, अखिल जय और ललिता के बीच में हमारा ऑलरेडी वैसे ही आ गया था। अब आपको पूछा क्या है, अच्छा एक चीज देखिएगा, कोई ऐसा डेटा आपको लग रहा है जो फिक्स ना हो रहा हो, देखिए यहाँ पर, अ, इजिल और कोमल का तो नहीं क्लियर हो रहा है कि कौन होगा। अच्छा, which of the following profession of Bima, Bima का प्रोफेशन कौन, जर्नलिस्ट है ऑप्शन में आपके? हाँ जी है, option B is the right answer. तो बहुत बार जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो देखिए पजल तो भैया यही है, जितना घिचपिच दिख रहा है उतना ही अच्छा सॉल्यूशन भी है। एक एक डेटा हमारा मैच भी कर गया और दो लोगों की पोजीशंस हमारी यहाँ पर नहीं क्लियर हो रही है। जैसे हमें नहीं क्लियर हो गया कि, अ, इजिल और कोमल की पोजीशन क्या है, वो बिल्कुल भी क्लियर नहीं होगा, बट ये पता है कि वो जज के, अ, पड़ोसी है। अच्छा, और क्या नहीं क्लियर हो रहा है, दो लोगों का प्रोफेशन, मैनेजर और टीचर का प्रोफेशन क्लियर नहीं हो रहा है बिल्कुल भी, क्योंकि मैनेजर और टीचर को लेके, अच्छा एक चीज बोली थी कि काव्या ना तो एचआर है ना मैनेजर, तो वो क्लियर था जर्नलिस्ट है, तो इतना ही डेटा हमारा मिल रहा है। तो इस तरीके से ये पजल का क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है जो कि सिटिंग अरेंजमेंट बेस्ड है। क्लियर है? चलो एक काम करते हैं, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। अब ये जो क्वेश्चन है डियर, ये बॉक्स बेस्ड है। अब इसको कैसे करेंगे, कह रहे हैं बॉक्स, कितने बॉक्सेस है, पी थ्रू डब्ल्यू, यानी P Q R S T U V W. कितने बॉक्स है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, आठ बॉक्स है। Are placed one, one above, ठीक है। Another where are the bottom most position is 1 and top most आपकी 8 हो जाएगी, यानी बॉटम मोस्ट 1 2 3 4 5 6 7 8, ये हमारे 8 बॉक्स क्या है, प्लेस्ड है। हमने इस तरीके से पोजीशंस ले ली। अब यहां पर कह रहे हैं 3 boxes are placed between V and S. अब वी ऊपर या एस ऊपर पता नहीं, बट 3 बॉक्स आपके वी और एस के बीच में आएंगे। 3 boxes are placed between V and S. अब लिखा है which is placed just above U, which मतलब एस, जो एस है वो जस्ट अबव यू होगा, तो जस्ट अबव यू को हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, और अगर अबव यू होता तो हम उसको ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, above U, just above U यानी ठीक ऊपर बैठा है। तो रिप्रेजेंट करने का एक प्रॉपर, अ, एक अपना सिंबल बना लीजिएगा जिससे कि पजल करते समय आपको आसानी हो। फिर कह रहा है T is placed somewhere below P, यानी जो टी है वो पी के नीचे कहीं पर आएगा, कहां आएगा नहीं पता, समवेयर मतलब कहीं पर भी आ सकता है, but not adjacent to V, यानी पी जो है वो वी का पड़ोसी बिल्कुल भी नहीं होगा। तो हो सकता है कि हमें एक दो पॉसिबल केसेस यहां पर लेने पड़े, तब जाकर हम सारे बॉक्सेस को प्रॉपरली फिट कर पाए। चलिए, तो इतना डेटा हमने अभी तक लिया है। अब लिखा है 2 boxes are placed between U and R, यानी यू और आर के बीच में दो बॉक्सेस प्लेस्ड है। अब कहां होंगे देखते हैं। 2 boxes are placed between Q and P, देखिए Q and P के बीच में भी हमारे दो बॉक्सेस प्लेस्ड है। Q is placed second to the above of V, यानी Q placed second to the above of V, second to the above of V, हमें इतना क्लियर हो गया। अब यहां पर हमें डेटा थोड़ा सा ध्यान से फिक्स करना पड़ेगा। फिक्स करते समय थोड़ी सी समझदारी हमें दिखानी पड़ेगी। जैसे हमें एक चीज क्लियर हो रही है कि अगर हम वी की बात करें तो वी से हमें थोड़ा सा आइडिया लग रहा है। वी और एस के बीच में 3 है और वी और एस के बीच में अगर 3 है तो वी के ऊपर जो है आपका क्या है, क्यू है, क्यू सेकंड प्लेस पे।
मैं एक काम करता हूं, अगर मैं ये ले लूं कि एक पॉसिबिलिटी ये है कि वी और सेकंड प्लेस अबव क्यू, मैंने एक डेटा ये ले लिया, मतलब क्यू को सबसे ऊपर बैठा लिया। क्यों बैठा लिया उसके बारे में अभी बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए वी और एस के बीच में कितने लोग हैं, वन टू थ्री, तीन लोग। एक पॉसिबल केस तो हमने ये माना कि जब हम ये मान रहे हैं कि एस नीचे, अच्छा ये जो दिया है ना यू और आर के बीच में दो लोग हैं, तो यू और आर के बीच में दो लोग हैं, इसको भी मैं डेटा को साइड में अरेंज करता हूं। यू और आर के बीच में दो लोग हैं और कह रहा है क्यू वी से सेकंड अबव है, बस खत्म कहानी। क्यू वी के सेकंड अबव है, यानी क्यू वी से सेकंड अबव है, ये बात याद रखिएगा। अब आपको क्या करना है डियर, ये एक ऐसा केस बना जिसमें हमें पॉसिबिलिटी के बिना हम क्वेश्चन को सॉल्व ही नहीं कर सकते, यानी हो सकता है हमें चार पांच केस लेने पड़ जाए, ठीक है। एक केस तो आपने ये लिया क्यू, और एक केस ये भी हो सकता है क्यू वन टू वी और एस आप जब लीस्ट ले लो सबसे नीचे, तो ये दो केस बन सकते थे क्यू और, अ, वी वाले, अगर आप वी को ऊपर लेते हैं एस से। एक पॉसिबिलिटी ये हो सकती थी कि एस टॉप पे बैठा होता और आपको दिए एस और वी के बीच में कितने लोग हैं, एस और वी के बीच में तीन लोग हैं, तो वन टू थ्री वी यहां पर आएगा, एस और वी के बीच में तीन लोग हैं, वन टू थ्री वी यहां पर आएगा, एस और वी के बीच में तीन लोग हैं, वन टू थ्री वी यहां पर आएगा, एस और वी के बीच में तीन लोग हैं, वन टू थ्री वी यहां पर आ गया, यानी ये आपकी फिक्स पोजीशन हो गई। और देखिए यू के यू जस्ट, अ, बिलो था एस के, यानी एस जस्ट अबव था, तो यानी ये वाला केस तो गलत हो गया, सेकंड वाला, एस सबसे नीचे आ ही नहीं सकता, तो लास्ट पॉसिबिलिटी आपकी ये बनती है। तो जैसे ही ये गलत हुआ तो आप इसको यहां से खाली कर दो, क्योंकि एस लिस्ट हो ही नहीं सकता, ठीक। अब आपको करना क्या है, आपको थोड़ा सा और अच्छे से देखना है। वी और एस के बीच में तीन लोग हैं, अब यू के जस्ट अबव एस है, ठीक है, और क्यू जो है वो वी के सेकंड अबव है, वी के सेकंड अबव है क्यू। तो अब आप देखिए वी के सेकंड अबव है Q, Q second above V, one two Q one two Q one two Q one two Q. और देखिए यू आपका जस्ट एस के नीचे है, हमें इतने केसेस मिल गए। तो जो जो डेटा हमारा फिक्स हो गया हम उसको टिक कर देते हैं। ये क्लियर, ये क्लियर। क्यू और पी के बीच में दो लोग हैं, इसको भी फिक्स कर लीजिए। क्यू और पी के बीच में दो लोग हैं, क्यू वन टू पी, ऊपर नीचे दिया ही नहीं, क्यू वन टू पी, ठीक है। अब क्यू और पी के बीच में दो लोग हैं, तो ये वाला केस देखिए, क्यू और पी के बीच में दो लोग हैं, क्यू और पी के बीच में दो लोग हैं, क्यू और पी के बीच में दो लोग हैं। इस वाले केस में क्यू और पी के बीच में दो लोग यहीं पर आ सकते हैं, क्यू यहां पर है तो पी यहां आ जाएगा। बट ये जो दो केस बने, ये हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, क्योंकि Q और P के बीच में दो लोग अगर है तो हो सकता है कि P यहां पर हो या हो सकता है P यहां पर हो। तो हमने रेड से लिख लिया, Q and P के बीच में दो लोग हैं, P यहां भी हो सकता है और P यहां भी हो सकता है। जितना हमें समझ में आ रहा है कि P यहां भी हो सकता था, तो हमने रेड से लिया है, बाकी पोजीशंस में हमने P को भी फिक्स कर दिया। Q second above है V के, ये भी लिख लिया। और P के नीचे कहीं पर T है, P के नीचे कहीं पर T है, अगर P के नीचे कहीं पर भी T है तो ये वाला केस आपका बन ही नहीं सकता, क्योंकि P के नीचे T जाएगा नहीं अगर P नीचे लेंगे। तो एक चीज और क्लियर हुई कि इस वाले केस में हमारा P के नीचे T है तो P आपको यही लेना पड़ेगा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं बनती है। क्लियर है, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं बन रही है। अब बात करते हैं इस वाले केस की, ये वाला केस। तो ये वाला केस एज इट इज हम यहां पर उतार लेते हैं, ठीक है। अब इस केस में P के नीचे T कहीं भी हो सकता है। अब P यहां से यहां से हटा देते हैं और जब ये वाला केस हमने सेम बनाया है तो आपका S U Q V बनाया, और देखिए Q और V P के बीच में दो लोग यहां हो गए तो T कहीं भी आ सकता है, और अगर आपने P यहां लिया तो T यहीं आएगा, ये भी हमारा क्लियर हो गया। तो देखिए T कहीं पर नीचे होगा तो ये वाला अभी पॉइंट हम इसको रख लेते हैं। V P का पड़ोसी नहीं होगा, हमें ये भी दिया है V P का पड़ोसी नहीं होगा, और U और R के बीच में दो लोग होंगे, U और R के बीच में दो लोग होंगे, ये मेन पॉइंट हमारा बचा हुआ है। चलिए समझते हैं। अब देखिए U and R के बीच में दो लोग होंगे तो T यहीं पर आएगा, इसमें आते हैं U और R। अच्छा देखिए एक चीज और देखिए, थोड़ा सा गलती हो गई, U और R के बीच में दो लोग होंगे, R यहां पर आ गया क्योंकि U यहां पर था, U अगर यहां पर है वन टू, R आ ही नहीं सकता क्योंकि U यहां है वन टू, U और R के बीच में दो लोग, गलत हो गया पूरी तरह से, ये वाला Sitting Arrangement हमारा गलत हो गया क्योंकि U का तो क्लियर था S के नीचे। अच्छा U and R के बीच में दो लोग होंगे, देखिए U यहाँ पर है वन टू, R यहाँ आना चाहिए था, नहीं हो सकता। U and R के बीच में दो लोग, U and R के बीच में U अगर यहाँ पर है वन टू, R यहाँ आ नहीं सकता, ऊपर जा नहीं सकता, गलत हो गया। U और R के बीच में दो लोग, U अगर यहाँ पर है वन टू, R नीचे तो नहीं आ सकता लेकिन R ऊपर आ गया। U और R के बीच में वन टू नीचे तो नहीं आ सकता, वन टू R यहाँ पर आ गया। P के जस्ट नीचे कहीं पर T था, T यहाँ पर रखा, ठीक है। P के नीचे कहीं पर T था, T यहाँ पर रखा, ठीक है। अब देखिए P के नीचे कहीं पर T था, U and R के बीच में दो लोग, P के नीचे T कहीं भी आ सकता है, अभी दो पॉसिबिलिटी है और यहाँ क्लियर हो गया। अब आपको देखना है Q is placed second above V और P V का पड़ोसी नहीं है, P V का पड़ोसी नहीं है। तो देखिए P और V पड़ोसी हो गए, ये Sitting Arrangement आपका गलत हो गया। P V का पड़ोसी नहीं हो सकता, तो P V का पड़ोसी नहीं है, ना तो यहाँ पर ना यहाँ पर। ये हमारे दो पॉसिबल केस अभी तक बन रहे हैं। और देखिए P बचा कौन, W बचा। अच्छा, W को लेकर कोई कंडीशन दी थी क्या? मुझे लगता है कि कोई कंडीशन तो नहीं दी थी, बट हमारे ये Sitting Arrangement एकदम सही जा रहे हैं। एक बार हम दोबारा से देख लेते हैं। अब यहाँ पर लिखा है three boxes are placed between V and S, तो V और S के बीच में तीन बॉक्स है, हाँ जी है। Which is placed just above U, यानी S जो है U के जस्ट अबव है, दोनों में है। T is placed somewhere below P, जो T है वो P के नीचे आ रहा है, T P के नीचे यहाँ यहाँ कहीं भी आ सकता है। But P is not adjacent to V, P V का पड़ोसी यहाँ भी नहीं है और नीचे इधर वाले केस में भी नहीं है। Two boxes are placed between U and R, तो U and R के बीच में दो बॉक्सेस हैं, हाँ R यहाँ पर है, दो बॉक्सेस U and R के बीच में है। Two boxes are placed between Q and P, तो चलिए Q and P के बीच में दो बॉक्सेस हैं, Q and P के बीच में दो बॉक्सेस हैं, Q and P, Q and P, ठीक है। Q is placed second above the V, Q is placed second above the V, Q is placed second above the V। कह रहा है how many boxes are placed below V, V, V के नीचे कितने बॉक्सेस हैं? तो डियर हमें सबसे पहले दो Sitting Arrangement पे फोकस करना होगा कि कहीं कोई गलती तो नहीं है। देखिए हमारा एक पॉइंट था, अगर आपको थोड़ा सा ध्यान हो, T is placed somewhere below P but not adjacent to V, यानी T V का पड़ोसी नहीं हो सकता, जो कि हमने यहाँ लिखा नहीं है, तो T और V पड़ोसी नहीं हो सकते। तो देखिए T और V यहाँ पर पड़ोसी हो गए। अ, T is placed somewhere below P, ठीक है, but not adjacent to V। But यहाँ तो दोनों ही केस में T जो है V का पड़ोसी हो जा रहा है। Two boxes are placed between U and R। अच्छा एक काम करते हैं, थोड़ा सा इस क्वेश्चन को उल्टा ले चलते हैं, यानी जहां जहां हमारे गलत हुए हम उसको पूरी तरह से हटा देते हैं। Sitting Arrangement एक बार दोबारा से देख लेते हैं कि क्या क्या पॉसिबल केस बन सकते हैं और कितना पीछे चलते हैं। चलिए पूरा पीछे चलते हैं, हम लोग सारे पॉसिबल केसेस को देख लेते हैं एकदम जीरो से। जो फिक्स हो रहा है उसको फिक्स कर देते हैं और जो फिक्स नहीं हो रहा उसको साइड में छोड़ देते हैं।
क्लियर है? और S के नीचे U आएगा, ये तो क्लियर है। और देखिए T and V दोनों पड़ोसी नहीं है, यहाँ पर लिखा है ना T is placed somewhere below P but not adjacent to V, यानी T V का पड़ोसी नहीं होगा। तो अब आप देखिए U जस्ट नीचे आ जाएगा, एक पॉसिबल केस तो ये हो गया, ठीक है, और यही एक पॉसिबल केस बन सकता था इस वाले केस में। अब मान लीजिए हम कहते हैं S को यहाँ रखें, S के नीचे U हो जाएगा और U और V के नीचे वन टू थ्री, V यहाँ पर हो जाएगा, S यहाँ रखें U यहाँ हो जाएगा, वन टू V यहाँ हो जाएगा, S को यहाँ रखें वन टू थ्री V यहाँ पर हो जाएगा। अच्छा, V को लेकर कोई कंडीशन तो नहीं दी थी, जहां तक मुझे लगता है V P का पड़ोसी नहीं है, हमें ये दिया था T is placed somewhere below P but not adjacent to V। Okay बेटा, P और V का नहीं दिया ये पॉइंट, फिर से देखिए कंडीशन यही गड़बड़ हो गई। देखिए H which is placed just above S, uh, U, तो यहां पर दिया S which is placed just above U, T placed somewhere below P but not adjacent to V, यानी जो T है वो V का एडजेसेंट नहीं होगा, जो T है वो एडजेसेंट नहीं होगा V के, ये केस था। ओके चलो अभी ना एक बार दोबारा से कर लेते हैं। V के सेकंड अबव क्या है, Q है, V के सेकंड अबव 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 Q हो जाएगा और U जस्ट नीचे आ जाएगा। अच्छा, और कोई पॉसिबल केस हो सकता है? एक केस हो सकता है S वन टू थ्री, V यहाँ आ गया और V और Q के बीच में Q सेकंड अबव है और U यहाँ पर आ जाएगा, ये पॉसिबल केस हमारा बन गया। तो अभी मैं ना मार्कर चेंज कर रहा हूँ, U और R के बीच में दो लोग हैं, हमें क्लियर है, दो, वन टू, R यहाँ पर हो जाएगा, U एंड R, ये वाला केस बन ही नहीं सकता क्योंकि U और R के बीच में दो लोग नहीं हो रहे। U अगर यहाँ यहाँ है तो ये भी केस नहीं बन सकता क्योंकि R यहाँ आना चाहिए था। U और R के बीच में दो लोग, R एक तो पॉसिबल केस ऊपर हो गया, नीचे हो ही नहीं सकता। U and R one two, R आपका यहाँ पर हो गया, यही हमारे पॉसिबल केस है। अच्छा, T और V दोनों ही पड़ोसी नहीं है, ये भी हमारा क्लियर है, इसको रख लेते हैं। V और S के बीच में तीन लोग हैं, ये ऑलरेडी हो चुका है। Q एंड P के बीच में दो लोग हैं, Q V से ऊपर दो प्लेस ऊपर है और Q और P के बीच में दो लोग हैं, तो वन टू P आपका यहाँ पर आ जाएगा, Q वन टू P यहाँ हो जाएगा, वन टू P यहाँ भी हो जाएगा, Q और P वन टू P यहाँ हो गया। अब इसका एक Sitting Arrangement हम यहाँ ले लेते हैं, R S U Q V, और देखिए Q और P के बीच में दो लोग हैं, तो P अगर यहाँ रखोगे तो Q और P के बीच में दो लोग हो गए, और P अगर नीचे रख दोगे तो Q और P के बीच में भी दो लोग हो जाते हैं।
अब देखिए जो टी है वो पी के नीचे कहीं है, तो ये वाला केस तो गलत हो गया, टी पी के नीचे कहीं हो ही नहीं सकता, और टी पी के नीचे कहीं है, तो देखिए ये वाला केस भी आपका क्या हो रहा है, गलत हो जा रहा है। क्यों गलत हो जा रहा है समझिए इसको। अगर टी पी के नीचे है, वो सॉरी, जो टी पी के नीचे है तो वी का पड़ोसी हो जाएगा, और टी पी के नीचे यहाँ होगा तो वी का पड़ोसी यहाँ भी है और यहाँ भी है, तो ये भी गलत हो गया, जबकि टी और वी पड़ोसी नहीं थे। तो टी पी के नीचे यहाँ हो जाएगा, तो देखिए P Q R S T U, sorry T तो हो चुका था, टी यू वी यहाँ आ जाएगा डब्ल्यू। तो पूछा क्या है कि वी के नीचे कितने बॉक्स हैं, तो वी के नीचे डियर पांच बॉक्स है, एक दो तीन चार पांच। So the correct answer is option A. एक माइनर सी मिस्टेक से पूरा क्वेश्चन गलत हो जाता है और ऐसी गलती नहीं होनी चाहिए। तो चलिए इस क्लास को हम लोग यहीं खत्म करते हैं, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या करेंगे, बहुत अच्छे से पजल्स के और अच्छे क्वेश्चंस करेंगे। तब तक के लिए अलविदा एंड बाय बाय।